सा ग म ध म ध नि ध म।
जय मां मातंगी, जय मां छिन्नमस्ता, जय मां बगलामुखी। मेरे प्रिय साधकों और दर्शकों, आज जो मैं मंत्र आप लोगों के सामने लेकर उपस्थित हुआ हूँ, यह मंत्र हर एक परिवार में काम आने वाला मंत्र है, हर एक घर में काम आने वाला ये मंत्र है। अगर आपके घर में पढ़ने वाले बच्चे हैं जो स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, या फिर हमारी युवा पीढ़ी जो नौकरी की तलाश में है, सरकारी नौकरी के लिए ट्राई कर रहे हैं, प्रयत्न कर रहे हैं, तो उनके भी काम आने वाला ये मंत्र है। इस प्रयोग से क्या होता है ये आपको मैं बता दूं। जब आप ये प्रयोग करते हैं तो आपकी बल, बुद्धि, विद्या जो है अति तीव्र स्पीड से प्रगति करने लगती है। मतलब बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनका पढ़ाई में मन नहीं लगता है, अगर ये प्रयोग करोगे तो उनका मन पढ़ाई में लगेगा और वो ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने पढ़ाई में देंगे। और ऐसे भी बच्चे होते हैं जो बहुत पढ़ते हैं, मन लगाकर पढ़ते हैं, लेकिन जो उन्होंने पढ़ा है वो उन्हें याद नहीं रहता। या फिर आपके बच्चे बहुत पढ़ रहे हैं, बुद्धि अच्छी है, सब अच्छा है, लेकिन वो पेपर में अच्छे मार्क्स नहीं ला पा रहे हैं, तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। जो हमारी युवा पीढ़ी है वो नौकरी की तलाश में है, बहुत बार परीक्षाएं देते हैं सरकारी नौकरी के लिए, लेकिन हर बार असफल हो जाते हैं या फिर एक दो मार्क्स से कट जाते हैं। तो ऐसे सभी युवाओं के लिए भी ये मंत्र अति कारगर सिद्ध होगा। और ये हमारा परीक्षित मंत्र है, हमने आज तक जिनको भी दिया है, और मैं इसे सौ प्रतिशत नहीं बोलूँगा, हजार प्रतिशत नहीं, एक लाख प्रतिशत ये काम करता है। और जो मैं मंत्र आप लोगों को देता हूँ, मेरी एक खासियत है, मैं वही मंत्र आप लोगों को देता हूँ जो हमारा परीक्षित है। क्योंकि जब आप ये प्रयोग करोगे और अगर आपको सफलता नहीं मिलेगी तो आपका विश्वास उठ जाएगा इन चीज़ों से। इसलिए हम ऐसी कोई चीज़ आपको नहीं देंगे जो हमने परीक्षित नहीं की है। तो ये हमारा परीक्षित मंत्र है, इसको हमने कई बार लोगों को दिया है, लोगों के ऊपर प्रयोग किया है और इसका रिजल्ट एक लाख प्रतिशत हमें मिला है। तो आप ये प्रयोग करोगे तो आप खुद देखोगे आपके बच्चों में परिवर्तन। या अगर आप युवा है और आप हर बार परीक्षा देते हैं और एक दो मार्क्स से अगर आप कट जाते हैं, तब ये आपके काम आने वाला मंत्र प्रयोग है। इस प्रयोग को कैसे करना है सबसे पहले आप लोग ये समझेंगे। इस प्रयोग को करने से माँ सरस्वती का साक्षात आशीर्वाद आपको मिलता है, उनकी कृपा आप पर बरसने लगती है।
इस प्रयोग को करने के लिए आपको एक जड़ी की आवश्यकता पड़ेगी जिसका नाम है रक्त गुंजा। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये है रक्त गुंजा। इसकी जड़ी आपको किसी भी पुष्प नक्षत्र के दिन लानी है। आपको क्या करना है, आपको कैलेंडर में देखना है कि पुष्प नक्षत्र कब आ रहा है, कौन से महीने में आ रहा है, ठीक है। आप उससे पहले ये पेड़ ढूंढ के रखें, ये आपको गांव देहात के एरिया में बहुत मिल जाएगा, जहाँ कचरा वगैरह झाड़ी वगैरह होती है वहाँ पे ये आपको मिल जाएगा, या खेती के जो इलाके हैं वहाँ पर भी आपको आसानी से मिल जाएगा। गांव देहात में अगर आपके कोई परिचित लोग रहते हैं, अगर आप उनको बताएंगे तो वो ढूंढ कर रख देंगे। तो सबसे पहले आपको रक्त गुंजा का जो पौधा है वो ढूंढ के रखना है। अब आपको इंतजार करना है पुष्प नक्षत्र आने का। कोई भी पुष्प नक्षत्र हो, मैं रवि पुष्प नक्षत्र नहीं बोल रहा हूँ, कोई भी पुष्प नक्षत्र हो, किसी भी महीने का पुष्प नक्षत्र हो, चलेगा। आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए कल पुष्प नक्षत्र है, यानी मान लीजिए कल चौदह तारीख है और चौदह तारीख को पुष्प नक्षत्र है, तो आप क्या करेंगे, तेरह तारीख को उस पौधे के पास जाएंगे, साथ में आप क्या ले जाएंगे, हल्दी कुमकुम और चावल का अक्षत, कोई भी एक मिठाई ले जाएंगे, एक तेल का दीपक ले जाएंगे, अगरबत्ती ले जाएंगे, कपूर ले जाएंगे। आपको क्या करना है, सबसे पहले उस पेड़ के ऊपर थोड़ा सा जल चढ़ाना है जड़ी के पास में। उसके बाद उसे हल्दी कुमकुम का तिलक लगाएंगे, थोड़ा सा चावल का अक्षत डालेंगे, उसके बाद सामने मिठाई रखेंगे, फूल डाल देंगे, फूल भी लेके जाना, फूल डालेंगे। उसके बाद आप कपूर जलाएंगे, अगरबत्ती जलाएंगे, पांच बार अगरबत्ती घुमाएंगे, दीपक जलाएंगे, दीपक भी पांच बार दिखाएंगे उस पौधे को और वहां रखेंगे और हाथ जोड़कर प्रार्थना करेंगे कि हे वृक्षराज, मैं कल पुष्प नक्षत्र में आपको लेने के लिए आऊंगा, आपकी जड़ी में लेकर जाऊंगा, आप मेरे साथ पूर्ण गुणों के साथ चलकर मेरा उद्धार करें। जिस कार्य के लिए मैं आपको ले जा रहा हूं उस कार्य में मुझे सफलता प्रदान करें, आप अपना आशीर्वाद मेरे पे बरसा कर मेरा भाग्य उदय करें। ऐसा आपको आ, हाथ जोड़कर प्रार्थना करना है और उनको बोलना है कल मैं इतने समय में आपको लेने आऊँगा। आप देख लेना पुष्प नक्षत्र कब से लग रहा है, उस हिसाब से आप समय दे देना। पुष्प नक्षत्र का मान लीजिए एक बजे से पुष्प नक्षत्र लग रहा है चौदह तारीख को, तो आप बोल देना कल चौदह तारीख है, एक बजे पुष्प नक्षत्र लग रहा है और उस समय मैं आपको लेने आऊँगा। ऐसे बोलकर आपको चले जाना है, पीछे पलटकर नहीं देखना है। अब आप क्या करेंगे, दूसरे दिन जाएंगे और उसकी जड़ी निकाल कर लाएंगे। पहले जड़ी निकालने से पहले हाथ जोड़ना है और बोलना है, हे वृक्षराज, जैसे कि कल मैं आपको न्योता देने आया था और मैंने बताया था कि आपको पुष्प नक्षत्र में आपको लेने आऊँगा इतने बजे, और मैं अपने वचन अनुसार मैं आपको लेने आया हूँ, आप मेरे साथ चलकर मेरे कार्य को सिद्ध करें, मेरा भाग्य उदय करें, मेरा उद्धार करें। ऐसी प्रार्थना करते हुए आप जिस काम के लिए ले जा रहे हैं वो सारे काम आप बोल दें और उसके बाद हाथ जोड़कर जड़ी को खोदना चालू करें और जड़ी को लेकर आ जाए। अगर मान लीजिए पेड़ बहुत बड़ा है तो थोड़ी सी आपको जहाँ से जड़ी मिल जाए वहाँ से खोदकर जड़ी निकाले, पूरा पेड़ काटने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो आप पूरा ही पेड़ ही उखाड़ दोगे, ऐसा ना करें। अगर छोटा सा पौधा है, आपके पास कोई उपाय नहीं है, पूरी जड़ी निकालना ही पड़ेगा तो अलग बात है, ठीक है। लेकिन इसका जो है बहुत बड़ा नीचे से जो जड़ होता है तो आप एक पाँच छः इंच का टुकड़ा तोड़कर ला सकते हैं। जड़ी घर पर लाने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जड़ी को जो है अच्छे प्लेट में रख के उसे दूध का अभिषेक कराना है, मतलब दूध से अच्छे से धोना है। उसके बाद गंगा जल से धोना है। अगर आपके पास गंगा जल नहीं है तो आप गुलाब जल से भी जड़ी को धो के अच्छे से पोंछ सकते हैं। उसके बाद हल्दी कुमकुम का आपको तिलक लगाना है, थोड़ा चावल का अक्षत डालेंगे। उसके बाद पूर्व दिशा की ओर मुख करके आपको जड़ी अपने सामने रखेंगे, एक अगरबत्ती, पांच अगरबत्ती जलाएंगे और एक तेल का दीपक जलाएंगे। और ये जो मंत्र मैंने दिया है इस मंत्र को आपको जप करना है 108 बार, और हर बार मंत्र पूरा होने के बाद उस जड़ी पे आपको फूंक मारना है। मैं 108 बार बोल रहा हूँ, अगर आप जितना ज़्यादा कर सके अच्छा है, दो माला तीन माला अगर आप कर दो तो और अच्छा है, उसकी पावर उतनी ज़्यादा बढ़ेगी। अगर आप 1008 बार जप करोगे तो और अच्छा है, उसकी पावर जो है जड़ी की बहुत तेज हो जाएंगी। तो मैं तो सलाह दूंगा कि 108 के बजाय 1008 बार जप कर, कर दे तो बहुत अच्छा होगा। मतलब हर मंत्र पूरा होने के बाद आपको जड़ी के ऊपर फूंक मारते जाना है। ऐसा 1008 बार करें तो बहुत अच्छा होगा। 1008 बार जप करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आपको लग जाएगा 15 से 20 मिनट, ज़्यादा समय नहीं लगेगा, मंत्र छोटा है। उसके बाद इस जड़ी को लाल कपड़े में लपेटकर पूजा स्थान में रख दें। अब इस जड़ी का दो तरीके से आप प्रयोग कर सकते हैं, वो मैं आपको समझा दे रहा हूँ। इस जड़ी को आप ताबीज में भरकर गले में धारण कर सकते हैं, या अगर आपके बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं, या आ, कोई हमारे स्टूडेंट्स हैं, युवा पीढ़ी है, वो लोग भी ताबीज में धारण कर सकते हैं, बाजू में भी धारण कर सकते हैं, है ना। और अगर मान लीजिए आप ताबीज धारण नहीं कर सकते हैं, ना आप कंठ में धारण कर सकते हैं, ना आप इसे बाजू में धारण कर सकते हैं, तो आप क्या करेंगे? तो ऐसी स्थिति में आप जो है इस जड़ी को घसना है, चंदन जैसे घसते हैं ना जिस पट्टे पे, उस पे आपको घसना है। घसते समय इस मंत्र को पढ़ते रहना है, फूंक मारते रहना है, जो तिलक निकलेगा। ऐसा आप कितना बार करेंगे? 31 बार करेंगे। मंत्र पढ़ते रहेंगे और उस जड़ी को घसते रहेंगे, जो तिलक बन रहा है उसके ऊपर फूंक मारते रहेंगे। ऐसा 31 मंत्र पढ़ेंगे, 31 फूंक मारेंगे। उसके बाद उस तिलक में हल्का सा आप कुमकुम मिला देंगे और उसका तिलक लगाकर आप इंटरव्यू देने जा सकते हैं या परीक्षा देने जा सकते हैं। तो आपको जो है इसका 100% लाभ मिलेगा और आप देखेंगे कि आप जिस काम के लिए जा रहे हैं वहाँ से आप सफल होकर लौटोगे।
और एक बात, बहुत सारे लोगों के मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि गुरुजी अगर पुष्प नक्षत्र लगा है और पुष्प नक्षत्र लगा है और हमारे घर से वो जो जगह है जहाँ पे पेड़ है वहाँ जाकर जड़ी लाने में इतना समय हो जाएगा कि पुष्प नक्षत्र निकल जाएगा, तो क्या करें? ऐसे स्थिति में आप दो चीज कर सकते हो। आप पुष्प नक्षत्र में ला लोगे, अगले पुष्प नक्षत्र में आप उसे सिद्ध कर सकते हो, या फिर आप जहां से जड़ी निकाल रहे हो वहीं पर ही बैठकर आप इसे शुद्ध और सिद्ध कर सकते हैं। शुद्ध मतलब दूध का अभिषेक, गंगा जल का अभिषेक करके हल्दी कुमकुम का तिलक लगाने के बाद जो आप मंत्र जाप करोगे उसे सिद्ध कहेंगे। और शुद्ध का मतलब आप दूध और गंगा जल से जो उसका स्नान करा रहे हैं वो होता है शुद्ध करना। तो आप जो है जिस स्थान से जड़ी निकाल रहे हैं वहीं पे बैठ के भी आप जड़ी को शुद्ध और सिद्ध कर सकते हैं, वहीं पे बैठकर मंत्र जाप भी कर सकते हैं, या फिर आसपास कोई मंदिर है वहाँ पे भी जाकर आप ये कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आपके सारे प्रश्नों के उत्तर मैंने दे दिया। अगर आपके बच्चे हैं जो स्कूल जाते हैं तो आप उनके गले में भी जो है इस जड़ी को ताबीज में भर के धारण करा सकते हैं, या फिर इस जड़ी को घस कर तिलक लगवा सकते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये जड़ी कोई भी सिद्ध कर सकता है। जैसे आप सिद्ध करके अपने बच्चों के लिए प्रयोग कर सकते हो, आप सिद्ध करके इसे ताबीज में भर के आप अपने बच्चे के गले में धारण करा सकते हो, या आप सिद्ध करके अपने भाई को दे सकते हो, बहन को दे सकते हो। ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, यानी कोई भी सिद्ध कर सकता है और किसी के लिए भी प्रयोग में दे सकता है। या हमारे जो साधक है वो लोग भी इस जड़ी को शुद्ध और सिद्ध करके अपने पास रख सकते हैं और समय अनुसार जैसे उनके पास कोई केस आता है या लोग आते हैं कि और बोलते हैं कि हमारे बच्चे पढ़ाई नहीं करते हैं, कुछ उपाय बताए, तो उनको भी जो है आप ये जड़ी ताबीज में भरकर सिद्ध करके दे सकते हैं और उनको बोले कि आप अपने बच्चों को पहना दो या खुद धारण कर लो, अगर खुद के लिए वो बोल रहे हैं तो आप देखेंगे एक लाख प्रतिशत उन्हें लाभ मिलेगा और वो आपको ढूंढते हुए आएंगे और आपका धन्यवाद करेंगे। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। आप लोग लाइक और कमेंट अवश्य करें। आप लोग लाइक और कमेंट नहीं करते, मुझे बड़ा दुख लगता है इस बात पर। जय मां मातंगी।